दोस्तों, मार्केट में तहलका मचाने आ रहा है होंडा एक्टिवा इलेक्ट्रिक स्कूटर। जी हाँ, इंडियन मार्केट में अगर हम स्कूटर सेगमेंट की बात करें तो इसमें होंडा एक्टिवा सबसे बड़ा नाम दिखाई देगा। दर्शकों, ये स्कूटर बाजार में सबसे आगे है और जब से देश में इलेक्ट्रिक स्कूटरों की एंट्री हुई है तब से तो ग्राहकों को होंडा एक्टिवा के इलेक्ट्रिक अवतार का इंतजार बेसब्री से है। दोस्तों, भारत में आने वाले समय में कई बड़ी टू व्हीलर कंपनियां अपने इलेक्ट्रिक स्कूटर या बाइक लॉन्च करने जा रही हैं, क्योंकि इस समय लोगों में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लेकर काफी क्रेज देखने को मिल रहा है। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि पेट्रोल की कीमत आसमान छू रही है। भारत में फिलहाल कई कंपनियों के आपको इलेक्ट्रिक स्कूटर मिल जाएंगे, लेकिन जल्द ही होंडा अपना पहला इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉन्च करने की तैयारी में है, जिसके बारे में कयास लग रहे हैं कि ये best selling scooter Honda Activa का इलेक्ट्रिक अवतार यानी होंडा एक्टिवा इलेक्ट्रिक हो सकता है। तो चलिए आपको होंडा एक्टिवा इलेक्ट्रिक के बारे में पूरी डिटेल बताते हैं। वीडियो शुरू करूं उससे पहले एक रिक्वेस्ट है आपसे, हमारे चैनल NJ Hindi को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको आने वाले हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। होंडा ऐसे इलेक्ट्रिक स्कूटर को भारत में पेश करने की कोशिश में है जो डेली कम्यूट के साथ ही कमर्शियल कामों के लिए इस्तेमाल में लाया जा सके। इस बात को ध्यान में रखते हुए कंपनी अच्छी खासी बैटरी रेंज वाला इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉन्च करने की कोशिश करेगी। साथ ही इसकी कीमत का भी खास ख्याल रखा जा सकता है, क्योंकि भारत में बहुत सी कंपनियां अब किफ़ायती इलेक्ट्रिक स्कूटर पेश कर रही हैं और लोग उसे हाथों हाथ ले भी रहे हैं। इस टू व्हीलर के लॉन्च के बारे में ज़्यादा जानकारी अभी सामने नहीं आई है, पर मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कंपनी साल 2023 में इसे बाजार में उतारेगी। होंडा एक्टिवा कंपनी की तरफ से इंडियन मार्केट में बेस्ट सेलिंग मॉडल है। कंपनी हर महीने लाखों की संख्या में इस स्कूटर की बिक्री करती है। ऐसे में एक्टिवा नेम प्लेट का उपयोग अपने इलेक्ट्रिक वाहन के लिए करना कंपनी के लिए काफी फायदेमंद साबित हो सकता है। ये देश की सबसे ज्यादा बेची जाने वाली स्कूटर है। मौजूदा समय में बाजार में Bajaj Chetak, TVS iQube, Ola S one, Ather Energy जैसे इलेक्ट्रिक स्कूटर जैसे मॉडल बिक्री के लिए उपलब्ध हैं और होंडा एक्टिवा इलेक्ट्रिक सीधे तौर पर इन मॉडलों को कड़ी टक्कर देगा। खबरों की माने तो आने वाली नई होंडा एक्टिवा इलेक्ट्रिक में कंपनी स्वैपेबल बैटरी सिस्टम का इस्तेमाल कर सकती है। इसे सब्सक्रिप्शन प्लान के तहत भी पेश किया जा सकता है, जैसा कि बाउंस इलेक्ट्रिक अपने स्कूटरों के लिए करती है। इस स्कूटर की बैटरी को डिस्चार्ज होने पर इसमें आसानी से दूसरी बैटरी को लगाया जा सकेगा और बिना झंझट के आप आसानी से सफर कर सकेंगे। ये भी खबर है कि कंपनी इस स्कूटर को बैटरी के साथ और बिना बैटरी के भी चुनने का ऑप्शन दे सकती है। बात करें अगर इसके लुक्स की तो इस स्कूटर का इलेक्ट्रिक वर्जन कमोबेश मौजूदा मॉडल की तरह ही होगा, लेकिन कंपनी इसे थोड़ा फ्यूचरिस्टिक लुक जरूर दे सकती है। फिलहाल होंडा एक्टिवा इलेक्ट्रिक स्कूटर के मैकेनिज्म, ड्राइविंग रेंज के बारे में कोई जानकारी नहीं मिल सकी है, लेकिन जानकारों का मानना है कि ये इंडस्ट्री में सबसे बेहतर ड्राइविंग रेंज में पेश की जा सकती है। हालांकि आने वाले समय में ही पता चल पाएगा कि होंडा का भारत में पहला इलेक्ट्रिक स्कूटर कौन सा होगा और कंपनी किन खूबियों के साथ किस प्राइस रेंज में सड़कों पर उतारेगी। इस स्कूटर की कीमत की आधिकारिक घोषणा अभी नहीं की गई है, लेकिन उम्मीद लगाई जा रही है कि इस स्कूटर को एक लाख बीस हजार रुपए के आसपास के प्राइस टैग के साथ लॉन्च किया जा सकता है।
हमें लगता है आपको अपकमिंग होंडा एक्टिवा इलेक्ट्रिक के बारे में जानकर काफ़ी अच्छा लगा होगा और आपकी फेवरेट स्कूटर की लिस्ट में ये अभी से शामिल हो गई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।